नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही कॉमन सी समस्या के बारे में, जिसे कहा जाता है पैर की मोच आना। पैर की मोच एक ऐसी प्रॉब्लम है जो घर में किसी को कभी भी आ सकती है। अगर आप सीढ़ी से उतर रहे हैं, दौड़ रहे हैं, किसी गेम में इन्वॉल्व है, तो अचानक आपका पैर मुड़ जाता है, जिसको हम लोग ankle sprain कहते हैं, इन्वर्जन इंजरी कहते हैं और देसी भाषा के अंदर इसे कहा जाता है पैर की मोच आना। अब पैर की मोच को ज़्यादातर लोग घर बैठे देसी तरीकों से, यानी कि गर्म पट्टी बांध लेना, ठंडे गर्म का सेक कर लेने से उसकी सूजन और उसके दर्द को काफ़ी हद तक कम कर लेते हैं। लेकिन इस मोच की सीवियरिटी को ज़्यादातर पेशेंट को नहीं पता होता कि एक मोच उनके पैर की स्टेबिलिटी को भी अफेक्ट कर सकती है। आज रिसेंटली हमारे पास में एक केस आया था जहां पर उसके स्पोर्ट्स गेम खेलने के दौरान उसके पैर में मोच आई, उसको swelling रही, उसको pain रहा और उसने अगेन वही देसी ट्रीटमेंट अपने घर पे अप्लाई किया, उससे उसका दर्द चला गया, सूजन चली गई। लेकिन जब उसको चलने फिरने में स्टेबिलिटी के इशू आने लगे तो उसकी एमआरआई कराई गई और जब एमआरआई करा के हमने देखा तो उसको मल्टीपल लिगामेंट, जो सपोर्टेड लिगामेंट होते हैं हमारे, जो एटीएफएल होता है, एंटीरियर टेलोफिब्रिलर लिगामेंट होता है, उसका कंप्लीट टीयर हमें देखने को मिला। तो एक छोटी सी मोच भी काफ़ी खतरनाक हो सकती है अगर उसका ध्यान अगर आप नहीं रखते हैं तो। तो ऐसे केसेस के अंदर इनिशियल लेवल पे हम लोग Physiotherapy treatment देते हैं pain swelling कम करने के लिए, और जब पेशेंट का pain और swelling कम हो जाती है तो उसके बाद उस पेशेंट का रिहैब किया जाता है, यानी कि प्रॉपर Exercises कराई जाती है वहाँ के सपोर्टेड लिगामेंट को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, क्योंकि आपकी बॉडी का जो पूरा लोड है वो आपके उसी इंजर्ड ANKLE के ऊपर आता है। तो अगर आपके ANKLE के लिगामेंट पे टीयर है और आप बार-बार रनिंग कर रहे हैं, स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व हो रहे हैं, तो उस पे लोड आने से वो टीयर बढ़ सकता है, आपकी स्टेबिलिटी कॉम्प्रोमाइज हो सकती है, आपके स्पोर्ट्स के अंदर जो भी आप गेम खेलते हैं उसकी परफॉर्मेंस भी डाउन हो सकती है। तो आज के इस वीडियो के अंदर वो वही रिहैब Exercises, वही ANKLE की स्टेबिलिटी की एक्सरसाइज मैं आपको बताने जा रहा हूं, जिन एक्सरसाइज से आप अपने ANKLE को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। ये सभी Exercises आप ankle sprain के बाद कर सकते हैं। अगर आपकी कोई ANKLE की सर्जरी हुई है और उसके कारण आपका ANKLE वीक हो गया है तो भी इन एक्सरसाइज को आप कर सकते हैं, जिसमें हम आपकी स्ट्रेंथ, आपकी बैलेंस और आपकी बॉडी की, आपके ANKLE के सराउंड सभी लिगामेंट को मजबूत करने की एक्सरसाइज इस वीडियो में आपको बताएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की एक्सरसाइज। हमारे ankle sprain या ANKLE की स्ट्रेंथ के लिए हमें सबसे पहली एक्सरसाइज जो करनी है वो है प्लांटर फ्लेक्शन स्ट्रेंथ। इस एक्सरसाइज को करने के लिए आपको एक Therabend की ज़रूरत होगी, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके बाद में आपको अपने इस Therabend को अपने पंजे में अटकाना है और उसको नीचे की तरफ प्रेस करना है। ऐसा करने से आपके जो प्लांटर मसल्स होते हैं, जो आपकी गैस्ट्रोक्नीमियस सोलियस मसल्स होती है, वो स्ट्रॉन्ग होती है और इससे आपके ANKLE की स्ट्रेंथ भी बनती है। ये बड़ी ही बेसिक एक्सरसाइज है। ज़्यादातर ANKLE के हर केसेस के अंदर हम इस इनिशियल एक्सरसाइज को ज़रूर कराते हैं। इस एक्सरसाइज के आप दिन में दस दस रिपीटेशन दो बार कर सकते हैं।
वही हमारी जो अगली एक्सरसाइज है वो एक्सरसाइज है हमारी इन्वर्जन इंजरी को स्ट्रेंथ करने के लिए। जैसा हमने आपको बताया था कि ankle sprain में हमारा जो पंजा है वो अंदर की तरफ मुड़ जाता है, तो उसकी बाहर की जितनी मसल्स होती है, ए टी एफ एल होता है, बाकी लिगामेंट्स होते हैं, उनको स्ट्रॉन्ग करने के लिए हमें पंजे को अंदर से बाहर की तरफ निकालना होता है, जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। ऐसा करने से आपके लिगामेंट स्ट्रॉन्ग होते हैं, आपके सपोर्टेड मसल स्ट्रॉन्ग होती है और ANKLE की स्ट्रेंथ इससे बनती है। दोस्तों, सभी बहुत ही बेसिक एक्सरसाइज हैं जिसका करना बहुत ही ज़रूरी है आपको इनिशियल लेवल पर। जैसे जैसे आपकी स्ट्रेंथ बढ़ती जाती है एक्सरसाइज और ऐड होती जाएगी। वहीं अगली एक्सरसाइज जो है ये हमारी ANKLE की बैलेंसिंग एक्सरसाइज हम कह सकते हैं। इसमें आप किसी एक बॉक्स के ऊपर अपने जिस पैर में आपको दिक्कत है उस पैर पे आपको आना है और दूसरे सही पैर को हवा में रखना है। ऐसा करने से आपका बॉडी का लोड जो है वो ANKLE के ऊपर आता है और ANKLE को बैलेंस करने के लिए सारी मसल्स का ग्रुप एक्शन इसमें करना पड़ता है। ऐसा करने से आपकी जो लोडिंग स्ट्रेंथ है, क्योंकि ज़्यादातर जॉइंट, जॉइंट ऐसे होते हैं जिसमें आप जितना लोड डालेंगे वो धीरे-धीरे वो रिपेयर होना शुरू करते हैं, तो लोडिंग एक रिपेयर इसमें आपको देखने को मिलेगा। वहीं आप साइड से भी इस एक्सरसाइज को कर सकते हैं, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया था कि बाहर वाले जो लिगामेंट होते हैं, ए टी एफ एल और बाकी जो लिगामेंट होते हैं हमारी इन्वर्जन इंजरी में जो टीयर हो जाते हैं, उनको स्ट्रेंथ करने के लिए हमें अंदर से बाहर की तरफ, जिस तरह आप वीडियो में देख रहे हैं, इस तरह एक बैलेंस करना है, जिससे कि उस लिगामेंट पे अच्छी स्ट्रेंथ आपको आ पाए। दोस्तों, ये सभी बहुत बेसिक एक्सरसाइज है और भी काफ़ी अच्छी एक्सरसाइज होती हैं जो हम जब पेशेंट की कंडीशन को एक्सेस करते हैं, उसका एग्जामिन करते हैं, उसके बाद डिज़ाइन करते हैं। ऐसी एक्सरसाइज के अंदर हम लोग बैलेंस को और हाई लेवल पे ले आते हैं, जहां पर हम लोग बॉल के ऊपर बैलेंसिंग एक्सरसाइज पेशेंट को बताते हैं, जो इस समय आप वीडियो में देख रहे हैं। वहीं इसके बाद में हम लोग पेशेंट के हाथ में पाँच से दस किलो का वेट भी देते हैं, जिससे धीरे धीरे उसकी स्ट्रेंथ बढ़ना शुरू हो जाए। तो ये सभी एक्सरसाइज हैं जो आप ankle sprain के बाद कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें।